गुड मॉर्निंग स्टूडेंट हमारा अगला टॉपिक है lead up games and activities. बच्चों को शारीरिक रूप से हेल्दी रखने के लिए और स्ट्रांग बनाने के लिए lead up games and activities कराई जाती हैं। For example lead up games जैसा हम कोई गेम्स कोई स्पोर्ट्स खेलते हैं, कबड्डी खो खो वॉलीबॉल, ये सारी जो गेम्स होती हैं लीड अप गेम्स होती हैं, जो कि लीड के माध्यम से, लीडिंग के माध्यम से या लीड अप गेम्स का मतलब हुआ कि तामील तामील हासिल करने के बाद कोई गेम खेलना उसको लीड अप गेम्स कहते हैं। इससे पहले हमने माइनर रिक्रिएशनल गेम्स पढ़ी थी, जिन गेम्स को लेने के लिए किसी तामील्स रूल्स या इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन lead up games and activities ऐसी गेम होती हैं जिसमें पहले बच्चों को तामील दी जाती है। फॉर एग्जांपल के लिए जैसे बच्चों को वॉलीबॉल सिखाया जाता है, कबड्डी सिखाई जाती है खो खो सिखाई जाती है, फुटबॉल सिखाया जाता है, ऐसी गेमों को तामिल्स गेम्स कहते हैं और या एक्टिविटीज़ कहते हैं। ये ऐसी गेम्स और एक्टिविटीज़ हैं जो बच्चों को शारीरिक रूप से हेल्दी रखने के लिए और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए करवाई जाती हैं। बच्चों को खेलों के माध्यम से नई नई बातें सिखाई जाती है। यानी कि नई बातें हो गई, जब बच्चे को हम किसी भी गेम्स के बारे में तामील देंगे तो उस बच्चे को उस गेम्स के रूल्स और डिसिप्लिन, अनुशासन, ऐसी सारी उस गेम से संबंधित बातों के बारे में बताएँगे, जिससे बच्चे के व्यवहारिक जीवन में इन चीज़ों का अनुसरण होगा और उसके व्यवहारिक चीज़ों में इन चीज़ों से उसके व्यवहार में परिवर्तन आएगा। नेक्स्ट आता है कि एक्टिविटीज़ ऑब्लिक गेम उनका साहस और आत्मविश्वास बढ़ाते हैं। ऐसी गेमें उन बच्चों का साहस और आत्मविश्वास बढ़ाते हैं। जब गेम में, अब लीड अप गेम में तामिल जैसी गेम को सीखने के बाद किसी दूसरी टीम के साथ कंपटीशन करते हैं और उस कंपटीशन में उतरने से पहले सबसे पहले बच्चा अपने आत्मविश्वास को और अपने साहस को बढ़ाता है कि मैं इस दूसरी टीम से हमारी टीम या हमारी जो टीम है वो जीत सकती है, तो उसके लिए आत्मविश्वास और साहस की बड़ी ज़रूरत होती है। यानी कि बच्चे में खुद का आत्मविश्वास और साहस लीड अप गेम और एक्टिविटीज़ जैसी क्रियाओं से बढ़ता है और बढ़ाया जाता है। एक्टिविटीज़ ऑब्लिक गेम सहयोग करना सिखाती है। अतः जब तामिल्स गेम लीड अप गेम में हम खेलते हैं तो बच्चा एक दूसरे को सहयोग करके रूल्स के अकॉर्डिंग एक दूसरे को किसी भी गेम के बीच में एक दूसरे का सहयोग करता है और सहयोग करके ही वह उस टीम को जिताता है। अतः ऐसी व्यवस्था लीड अप गेम्स एक्टिविटीज़ या गेम के माध्यम से होती है। नेक्स्ट है धैर्य, ईमानदारी, निष्ठा जैसे गुणों का विकास। लीड अप गेम्स एक्टिविटीज़ बच्चे में धैर्य, ईमानदारी, निष्ठा जैसे गुणों का विकास करती है। गेम्स में डिफरेंट टाइम का एक वातावरण जनरेट हो जाता है, जिसमें बच्चे को बड़ी ईमानदारी और निष्ठा से और धैर्य से काम करना पड़ता है। कई बार जो अंपायर गेम को प्ले करता है या रेफरी गेम को प्ले करता है तो कुछ एक चीज़ें ऐसी हो जाती हैं, फॉल ऐसे हो जाते हैं जो किसी को भी दिखाई नहीं पड़ते हैं। लेकिन जो अच्छा स्पोर्ट्समैन होता है वो उन चीज़ों को एक्सेप्ट करता है और अपनी ईमानदारी और धैर्य और निष्ठा का एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल बताता है कि नहीं, मैं आउट हूँ। और ऐसी व्यवस्था के लिए बच्चों में ये सारी चीज़ें लीड अप गेम या एक्टिविटी से विकास होती हैं। तनाव से मुक्ति, जब व्यक्ति खुद को स्ट्रेस महसूस करता है अतः इन चीज़ों को से मुक्ति के लिए वो माइनर गेम्स या लीड अप गेम्स का इस्तेमाल करता है। बच्चों को निरोगी बच्चे निरोगी रहते हैं, अतः ऐसी एक्टिविटीज़, ऐसी क्रियाओं से बच्चे निरोगी रहते हैं। मानसिक शक्ति और मन एकाग्र करने की क्षमता, ऐसी बहुत सारी लीड अप गेम है जिसे ऐसी गेम है, जैसा मैं पहले कह चुका हूँ कि ऐसी गेम है जो किसी तामील के माध्यम से बच्चों को मिलती हैं, उनको हम लीड अप गेम्स कहते हैं। तो ऐसी गेम्स में बच्चों को किसी भी गेम को सीखने के लिए, उनके रूल को फॉलो करने के लिए मन का एकाग्र होना या उसकी क्षमता बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। तब उस व्यवस्था से या प्रॉपर तरीके से वो बच्चा उस चीज़ को सीख पाता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है एरोबिक। यानी कि एरोबिक शब्द एक ऐसा शब्द है जिसको समझने से पहले ये समझना ज़रूरी है कि aerobics है क्या। ऐसी क्रियाएँ जो ऑक्सीजन ऑक्सीजन ज़्यादा मात्रा लेने पे क्री की जाती हैं, उनको एरोबिक क्रियाएँ कहा जाता है। एनारोबिक क्रियाएँ ऐसी क्रियाएँ जो कम श्वास के माध्यम से भी की जा सकती हैं, उनको एनारोबिक क्रियाएँ कहते हैं। हमारे को जो टॉपिक है वो टॉपिक है aerobics क्रियाओं का, यानी aerobics व्यायाम क्या होते हैं, जैसे साइकिल चलाना, तैराकी, घूमना, नौकायान, दौड़ना, लंबी पैदल यात्रा करना, टेनिस खेलना, ये सारी व्यवस्थाएँ aerobics क्रियाओं में आती हैं। यानी कि ऐसा माध्यम, ऐसी, ऐसे माध्यम की एक्सरसाइज जिनमें हम ज़्यादा ऑक्सीजन की मात्रा में ज़्यादा लंबे टाइम तक कोई कार्य करते हैं, उनको aerobics क्रियाएँ कहा जाता है।
छोटे प्राइमरी सेक्शन के बच्चों को ज़्यादातर aerobics क्रियाएँ, ज़्यादा एक्टिविटीज़ ज़्यादा कराई जाती हैं ताकि उन बच्चों की एक्टिविटीज़, जो ये aerobics एक्टिविटीज़ ज़्यादा इसलिए कराई जाती है स्टेजेस में, जिससे बच्चों की हार्ट और लंग्स का एक दायरा बढ़े और स्वस्थ रहे और बच्चों के हेल्थ में ज़्यादा से ज़्यादा सुधार आए। उससे के साथ में मैंने एक शब्द की और चर्चा की, एनारोबिक्स क्रियाएँ। एनारोबिक्स व्यायाम ऐसे व्यायाम होते हैं जैसे वज़न उठाना, क्रियात्मक प्रशिक्षण, छोटी दूरी तक तेज़ भागना या अल्प विधि के लिए पेशी शक्ति में वृद्धि करना, उसको एनारोबिक्स क्रियाएँ की जाती हैं। लेकिन प्राइमरी सेक्शन के बच्चों के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण aerobics क्रियाओं को माना गया है, क्योंकि बच्चों के हार्ट और लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए और बच्चों को प्रॉपर रूप से स्वस्थ रखने के लिए aerobics क्रियाएँ कराई जाती हैं। aerobics क्रियाओं के लिए बच्चों को ग्राउंड में, खुले वातावरण में ज़्यादा ऐसी एक्टिविटीज़, जब भी हम कोई सारी एक्टिविटीज़ कराते हैं वो aerobics क्रियाओं में या aerobics एक्टिविटीज़ में काउंट की जाती हैं। Thank you.